सुप्रभात बच्चों, आज का विषय है हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में आज हम लोग कारक के विषय में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जान लें कि कारक किसे कहते हैं। परिभाषा है, कारक का शाब्दिक अर्थ होता है करने वाला, जो काम को करे। कारक का शाब्दिक अर्थ करने वाला होता है। क्रिया की उत्पत्ति में जो सहायक होता है उसे कारक कहते हैं। जो क्रिया की उत्पत्ति में सहायक हो उसे कारक कहते हैं। जैसे राम पढ़ता है, राम किताब पढ़ता है, चिड़िया डाल पर बैठी है। यहाँ राम किताब पढ़ रहा है, पढ़ने का काम राम कर रहा है। राम क्या पढ़ता है? किताब पढ़ता है। चिड़िया डाल पर बैठी है, बैठने का आधार डाल है। अब है कारक के भेद। कारक के आठ भेद होते हैं। एक तरफ कारक का नाम है और दूसरी तरफ कारक चिन्ह जिसे परसर्ग कहते हैं। क्रमानुसार हमने कारक के भेद का नाम लिखा है, जिसका चिन्ह उसके सामने अंकित है। कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान को, के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में पर, संबोधन हे, अजी, अरे, अहे इत्यादि। इसमें और भी आएगा। अब पहला है कर्ता कारक। जो काम करता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जो काम करता है उसे कर्ता कारक कहते हैं। जैसे तुम सब यहाँ आओ, राम ने पढ़ा। तुम सब यहाँ आओ, आने का काम तुम सब के द्वारा होगा। राम ने पढ़ा, पढ़ने का काम राम किया है। दूसरा है कर्म कारक। जिस पर काम का फल प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जिस पर काम का प्रभाव पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक में हमने लिखा यहाँ नोट में कि इसमें क्या और कहाँ का चिन्ह छिपा होता है। कर्म कारक में क्या और कहाँ का चिन्ह छिपा होता है। जैसे हम लोग घर जाते हैं, उसने बाघ को मारा। हम लोग कहाँ जाते हैं? घर जाते हैं। उसने क्या मारा? बाघ को मारा। अर्थात ये वाक्य कर्म कारक के अंतर्गत आते हैं। तीसरा है करण कारक, जो क्रिया का माध्यम होता है उसे करण कारक कहते हैं। जो क्रिया का माध्यम होता है उसे करण कारक कहते हैं। जैसे वह कलम से लिखता है, हम सब आँखों से देखते हैं। यहाँ लिखने का माध्यम कलम है और देखने का माध्यम आँख। अगर आँख ना हो तो हम लोग नहीं देख सकते। नंबर चार, संप्रदान कारक। जब किसी के लिए कोई वस्तु लाई जाती है या जिसको कोई वस्तु दी जाती है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। यदि किसी के लिए कोई वस्तु लाई जाए या जिसको किस कोई वस्तु दी जाए उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे राजा भिक्षुक को धन देता है, राजा भिक्षुक को धन दे रहा है, वह माता के लिए फल लाती है, फल माता के लिए वह ला रही है। नंबर पाँच, अपादान कारक। जहाँ से कोई वस्तु अलग होती है उसे अपादान कारक कहते हैं। अपादान कारक में अलगाव का बोध होता है। जैसे घड़ा से पानी बहता है, वह विद्यालय से घर जाता है। यहाँ पानी घड़ा से अलग हो रहा है और वह विद्यालय से घर जाता है। वह जो है वो विद्यालय से अलग हो रहा है। नंबर छः, संबंध कारक। जो संज्ञा और सर्वनाम का संबंध दूसरे संज्ञा शब्दों से प्रकट करता है उसे संबंध कारक कहते हैं। जो संज्ञा और सर्वनाम का संबंध दूसरे संज्ञा शब्द से प्रकट करता है उसे संबंध कारक कहते हैं। जैसे उसकी गाय काली है, राम के पिता जाते हैं, राम श्याम का मित्र है। यहाँ संज्ञा और सर्वनाम दूसरे संज्ञा शब्द से संबंध प्रकट कर रहा है, अर्थात ऐसे वाक्य संबंध कारक के अंतर्गत आते हैं। सातवां है अधिकरण कारक। जो क्रिया का आधार होता है उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जो क्रिया का आधार होता है वो अधिकरण कारक कहलाता है। जैसे हम लोग भारत देश में रहते हैं, चिड़िया डाल पर बैठी है। हम लोग कहाँ रहते हैं? भारत देश में। रहने का आधार भारत देश है और चिड़िया डाल पर बैठी है, बैठने का आधार डाल है। अगर डाल ना होता तो चिड़िया कहाँ बैठती।
और अंतिम है आठवां संबोधन कारक। जिसे संबोधित अर्थात पुकारा जाता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। जिसे संबोधित किया जाए उसे संबोधन कारक कहते हैं। जैसे हम लोग कहते हैं, हे राम दया करो, अरे आप कैसे हैं, अजी मैं ठीक हूँ। इस प्रकार कारक के भेदों को आप आज हम लोग अध्ययन किए।